हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study iq में। मैं Prashant Tiwari आप सभी का स्वागत करता हूं। The Hindu newspaper के एनालिसिस में दोस्तों आप सभी का स्वागत है। Good morning, very very good morning दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करता हूं आप सभी ने अपने वीकेंड को एंजॉय किया होगा। एक बार मैं स्ट्रीमिंग देख लेता हूं। जी हाँ, good morning, very very good morning. आपने सभी ने वीकेंड को एंजॉय किया होगा और अब आप पूरी तरीके से फुली रिफ्रेश्ड हैं तैयारी करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के न्यूज़पेपर एनालिसिस को। तो सबसे पहले दोस्तों, striving for success without hard work is like trying to harvest where you have not planted. इसका मतलब क्या है? बिना काम किए, बिना मेहनत किए अगर आप सक्सेस चाहते हैं तो ये वैसी बात है जैसे ख्याली पुलाव जिसको बोला जाता है ना, ये वैसी बात है कि आपने प्लांट्स तो लगाए नहीं है, खेती करी नहीं है, बीज बोया नहीं है, लेकिन आप कटाई करने के लिए पहुंच चुके हैं। तो दोस्तों सक्सेसफुल होने के लिए सबसे पहली जो कहते हैं ना इंग्रेडिएंट्स, या सबसे पहली जो चीज है वो क्या है? हार्ड वर्क, और वो भी प्लान्ड वे में। तो दोस्तों इसी के तहत, इसी के साथ मैं आज के इस वीक की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और मैं आप सभी से ये उम्मीद करता हूं कि इस वीक को आप अपना सबसे बेस्ट वीक बनाएंगे इस मंथ। चलिए, तो आज के न्यूज़पेपर में जो इंपॉर्टेंट हेडलाइंस हैं उनको एक बार डिस्कस कर लें कि क्या-क्या है। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, यानी कि न्यूज़पेपर का भी पीडीएफ चाहिए, उसमें हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस दोनों का पीडीएफ मैं डालता हूं टेलीग्राम चैनल पे, या फिर इस सेशन का अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। Prashant Tiwari पीडीएफ थ्री के तीन हजार फॉलोवर्स हैं अपने उसके अंदर में, उसमें आप जुड़ सकते हैं, वहां पर आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया जाएगा। Good morning, good morning, very very good morning सभी को, गुड मॉर्निंग सभी को, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। और आप सभी को पता ही होगा ऑलरेडी मैंने पीआईबी का सेकेंड वीक का सेशन ले लिया है मार्च का, तो उसको भी देख सकते हैं, अवेलेबल है वीडियो। और पीआईबी के थर्ड वीक यानी कि जो थर्ड वीक बीत चुका है उसका भी सेशन आज या कल में आपके लिए मैं अवेलेबल करा दूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहली जो न्यूज़ है वो जीएस पेपर थ्री से रिलेटेड है, और जीएस पेपर थ्री में एक टॉपिक होता है कंजर्वेशन, किसी चीज की रक्षा करना, कंजर्व करना, एनवायरनमेंट के कंजर्वेशन से रिलेटेड ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है, कैसे इंपॉर्टेंट है, अभी देख लेते हैं। Prelims में भी यहां से क्वेश्चन आ सकता है और Prelims में तो डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है। दरअसल दोस्तों मान के चलिए कोई एक्स एरिया है।
वहां पर पहले मान के चलिए चीता, बाघ ये सब रहते थे, बट धीरे धीरे समय के साथ में वहां पर क्या हुआ दोस्तों, उनका एक्सटिंक्शन होना शुरू हो गया, यानी कि अब वो वहां पर नहीं मिलते। तो वहां पर दोबारा से उस हैबिटेट को रिस्टोर करने के लिए रिलोकेशन किया जाता है। क्या किया जाता है? रिलोकेशन किया जाता है। अभी आप बार बार न्यूज में सुन रहे होगे कि चीता का रिलोकेशन किया जा रहा है, आर्टिकल है उससे भी रिलेटेड हम बात करेंगे कि चीता का रिलोकेशन किया जा रहा है। अब चीता टाइगर का रिलोकेशन करने से पहले यहां पर एक और न्यूज है। मान के चलिए एक्स नेशनल पार्क में मैं टाइगर वहां पर क्या कर रहा हूं, ट्रांसफर कर रहा हूं, रिलोकेट कर रहा हूं। अब भैया जब उनको वहां पर भेज रहा हूं तो उनके खाने पीने की भी व्यवस्था होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? वो वहां चले जाएं और उनके पास में उनके नेचुरल जो शिकार है वो अवेलेबल ही ना हो, तो आप सोचिए वहां का इकोसिस्टम कैसे चेंज हो जाएगा। इसलिए दोस्तों अभी प्रेजेंटली ये कहा गया है किसके लिए, आपके डियर, डियर यानी कि दोस्तों मृग, हिरन, उनको रीलोकेट किया जा रहा है किस लिए, कि वो टाइगर के प्रे, टाइगर के प्रे के रूप में काम कर सकें। तो प्लीज इस चीज को याद रखिएगा कि एक फूड चेन आपने एनवायरनमेंट में पढ़ा होगा, फूड चेन, फूड वेब की, वहां पर कैसे एक चीज की प्रेजेंस या एक चीज की प्रेजेंस ना होना कैसे पूरे के पूरे एनवायरनमेंट एंड इकोसिस्टम को क्या कर देती है, चेंज कर देती है। तो प्लीज याद रखिएगा। और इसके अंदर में एक टेक्निक यूज की जा रही है, अफ्रीका के अंदर में टेक्निक यूज होती है दोस्तों, प्लीज याद रखिएगा। उसके अंदर में आ, हम उसको भी देख लेंगे, टेक्निक कौन सी यूज होती है, सारी की सारी चीजें हम देख लेंगे। बट कौन से एरिया के अंदर में हो रहा है, कौन से एरिया में हो रहा है दोस्तों, ये आपके हो रहा है केवलादेव नेशनल पार्क में हो रहा है। केवलादेव नेशनल पार्क कहां पर है, राजस्थान में, प्लीज याद रखिएगा। और टेक्निक कौन सी हो रही है यूज, बोमा टेक्निक यूज हो रही है, अफ्रीका की टेक्निक है, उसको भी देखते हैं। इमेज लेकर आया हूं मैं आपके लिए कि बोमा टेक्निक होती क्या है, ठीक है दोस्तों। और यहां पर किया जा रहा है कहां से, यहां पर कहां लेकर जाया जा रहा है, मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व पे। अब देखिए इतने सारी चीजें नई नई आ गई आपके दिमाग में, आप सब कहोगे क्या क्या हो रहा है यहाँ पे। एक बोमा टेक्निक है, सिंपल सी भाषा में समझाऊं बोमा टेक्निक क्या होती है। एक फनल टाइप की शेप बना देंगे, दिखाता हूं, ये देखो, ऐसे क्या करेंगे, एक ना ये बैरियर सा बना देते हैं और यहां पर कुछ खाने पीने, ये देखिए जैसे जाल झंगड़ है पूरा का पूरा यहाँ पे ग्रीन, तो ये क्या करते हैं, इस पैसेज से इनको लालच देते हैं, यहां पर ही आ जाते हैं, फिर इसको बंद कर देते हैं। तो ये क्या हो गया, ये एक टेक्निक यूज होती है अफ्रीका के अंदर में रिलोकेशन के लिए। फिर यहां से इनको ले जाके कहीं दूसरे ट्रक्स में ले जाके दूसरी जगह पे क्या किया जाता है, रिलोकेट किया जाता है, प्लीज याद रखिए। तो बोमा टेक्निक अफ्रीकन टेक्निक है, उसको यूज किया जाएगा कहां पर, प्लीज याद रखिएगा केवलादेव नेशनल पार्क पहली बात, और दूसरा कौन सा, मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व, ये दोनों के दोनों कहां पर है, राजस्थान के अंदर में। क्या ट्रांसफर किए जाएंगे, डियर ट्रांसफर किए।
डियर ट्रांसफर किए जाएंगे। किस लिए? कि ये कैसे टाइगर के प्रे के रूप में काम कर सके। तो इसको अप्रूवल किसने दिया है? टाइगर के ट्रांसलोकेशन रिलोकेशन का अप्रूवल किसने दिया होगा? तो उसको किसने दिया? नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी। ये इंपॉर्टेंट हो। भारत के अंदर में दोस्तों प्रोजेक्ट टाइगर, आप सभी को पता है टाइगर को बचाने से रिलेटेड प्रोजेक्ट चल रहा है। टाइगर के इधर से उधर रिलोकेशन, एक नेशनल पार्क से दूसरे नेशनल पार्क जाना, टाइगर के कंजर्वेशन से रिलेटेड कई सारे एफर्ट्स चलाना, स्कीम्स चलाना, ये सब कौन करता है? एनटीसीए करता है। तो इसके बारे में भी प्लीज याद रखिएगा। अब चार वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज का इसमें जिक्र है, जैसे एक और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का जिक्र है Karauli Nahargarh wild life sanctuary, तो प्लीज इन सब का याद रखिए। कैला देवी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये सारे के सारे कहां पर हैं? राजस्थान के अंदर। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है दोस्तों कि ये रिसेंटली सीन इन न्यूज कौन से स्टेट में, आपको ऑलरेडी पता है Prelims के अंदर में स्टेट स्पेसिफिक ये इस एनवायरनमेंट से यहां से क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस है। टेक्निक मैंने आपको बता दी कौन सी है, बोमा टेक्निक अफ्रीकन कंट्रीज में यूज की जाती है ऐसे, जिससे उनको ज्यादा नुकसान ना हो और वो क्या हो जाए, ट्रांसलोकेट हो जाए दूसरी जगह, बस इससे ज्यादा और कुछ करने की जरूरत नहीं। तो एनटीसीए क्या है दोस्तों? एनटीसीए एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, कानूनन, यानी कि दोस्तों कानून के तहत बनी है। कौन से दोस्तों? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत। कब बनी? 2005 में बनी। तो प्लीज याद रखिएगा, प्लीज याद रखिएगा। और इसका मेन फंक्शन क्या है? टाइगर के कंजर्वेशन, टाइगर के रिलोकेशन, टाइगर को कैसे कंजर्व किया जाए, टाइगर की सेफ्टी, टाइगर की पॉपुलेशन को कैसे बढ़ाया जाए, उन सबसे रिलेटेड सारे के सारे काम क्या करते हैं, यही करता है टास्क फोर्स। ठीक है दोस्तों, क्लियर है? Prelims बेस्ड था इसलिए मैं यहां पर लेकर आ गया हूं उसे। ठीक है, क्लियर है दोस्तों, क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं अगली न्यूज पे। ये Prelims के स्पेसिफिक है दोस्तों, प्लीज याद रखिएगा। Prelims में आपसे क्या क्या पूछ सकते हैं? एक तो बोमा रिसेंटली सीन इन न्यूज, ये क्या है? तो आपको कुछ भी दे देंगे कि एक टेक्निक है, एक केमिकल रिएक्शन है, तो आपको पता होना चाहिए क्या है, कंजर्वेशन से रिलेटेड, क्या नहीं, यानी कि किसी जीव जंतु को पकड़कर दूसरी जगह ले जाना या उसको कंजर्व कैसे करना, उसको दूसरी जगह पे कैसे ले जाना, उसके लिए एक टेक्निक यूज होती है। कहां पर होती है? अफ्रीकन कंट्रीज में होती है, उसको इंडिया में भी यूज किया जा रहा है, पहला पॉइंट। दूसरा क्या है, इतने सारे नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज का जो जिक्र हुआ है उनको प्लीज नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि Prelims में क्वेश्चन यहीं से आता है। फिर सभी के सभी कहते हैं कि ऐसे कहीं से भी रैंडमली आ गया, तो प्लीज याद रखिएगा। और चौथी बहुत इंपॉर्टेंट चीज एनटीसीए, ये इसके प्रोविजन स्टैट्यूटरी बॉडी है, किस एक्ट के तहत बना, इसका काम क्या है, ये चीज। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल। अगला आर्टिकल।
किससे रिलेटेड है दोस्तों? साउथ एशियन टेक्सटाइल स्टोरी से रिलेटेड। अच्छा आर्टिकल है ये। आर्टिकल क्या कहता है कि अगर आप पूरे भारत के अंदर में साउथ एशियन रीजन कौन सा, भारत, पाकिस्तान इधर आ जाइए, इधर बांग्लादेश आ जाइए, इधर श्रीलंका आ जाइए, उधर क्या में नेपाल और भूटान भी हैं, बट उसके उसके अंदर में मेजर बात किसके अंदर करेंगे, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज के बारे में। तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री के कंटेक्स्ट में अगर आप देखें तो पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अब दोस्तों अगर साउथ एशियन रीजन के अंदर में देखें तो टेक्सटाइल के अंदर में मेजर एक्सपोर्ट इसी तीन कंट्रीज से होता रहा है। पहले होता था, फिर बीच में आपको पता है अंग्रेजों का शासन हुआ, इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, मशीन्स आई, उसके कारण में इंडस्ट्रीज धीरे धीरे कम होनी शुरू हो गई। भारत के अंदर में तो खास तौर पर बहुत ज्यादा कम हो गई, बल्कि भारत अगर देखा जाए दोस्तों कॉटन के मामले में प्रोडक्शन में बहुत आगे है, सिल्क के प्रोडक्शन में देखा जाए चारों प्रकार के सिल्क कहां मिलते हैं, भारत में मिलते हैं, बांग्लादेश में मिलते हैं। अब इस कंटेक्स्ट में इस पूरे आर्टिकल को पढ़िए, वो दो स्फीयर में बात करना चाहते हैं इस आर्टिकल के अंदर में। पहली बात, वो प्रेजेंट टाइम में कौन सी कंट्री कहां पर है वो बता रहे हैं कि किस किस कारण से कौन कौन सी कंट्री कहां पर है। जैसे बांग्लादेश, इसके टेक्सटाइल के एक्सपोर्ट में अगर देखा जाए दोस्तों तो विश्व में थर्ड नंबर पे, भारत उनसे पीछे पांचवें नंबर पे है। उसके पीछे कारण क्या है? लेबर। लेबर की जो कॉस्ट इंडिया में है वो बहुत ज्यादा है कंपैरिजन में किसके, बांग्लादेश के। और बांग्लादेश ने इस मामले में बहुत अच्छा कैपिटलाइज किया, उन्होंने वेस्ट के साथ बहुत अच्छे रिलेशन बनाए। समझिए इस चीज को, बांग्लादेश के दोस्तों वेस्ट के साथ में बहुत अच्छे रिलेशंस हैं इस कंटेक्स्ट में, और वो वेस्ट में अपना क्या करते हैं, बहुत ज्यादा क्या एक्सपोर्ट करते हैं, अपने टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है। और भारत के अंदर में देखा जाए, एक तो लेबर, दूसरा दोस्तों मशीन्स की तरफ में हमारा मतलब जो कहते हैं ना, उस तरफ में हमारा शिफ्ट नहीं हुआ एक टाइम पे, सही टाइम पे आने के कारण, इस कारण से भारत इसके प्रोडक्शन में पीछे। ये प्रेजेंट सिनेरियो है। अब वो फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं, फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट बता रहे हैं। तो फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट ये कह रहे हैं इस पूरे आर्टिकल के अंदर कि आने वाले समय में फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन वाला है, बिल्कुल सही बात है। अब उस इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के अंदर में क्या होगा, नई नई मशीन्स आएंगी, three D printing, printing, artificial intelligence, ये सारी चीजें होंगी। तो ऐसा ना हो कि प्रेजेंट टाइम में जो साउथ एशियन रीजन क्या कर रहा है, रूल कर रहा है, एक तरह से डोमिनेट कर रहा है पूरे वर्ल्ड की मार्केट को, किसके अंदर में, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में वो पीछे रह जाए। ये पूरे के पूरे आर्टिकल में कहना चाह रहे हैं। फर्स्ट नंबर पर कौन है दोस्तों, चाइना।
फर्स्ट नंबर पर नंबर वन एक्सपोर्टर कौन है दोस्तों टेक्सटाइल का? चाइना है। ठीक है दोस्तों, तो South Asia became a major player in the global textile and clothing market. आप सभी को पता है प्रोडक्शन सबसे ज्यादा साउथ एशिया, अभी देखा दिया आपको मैंने कि भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं इसके प्रोडक्शन के अंदर में। तो आप खुद सोचिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल कौन प्ले कर रहा है, साउथ एशियन रीजन प्ले कर रहा है। और यहां पर चाइना ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया। तो आने वाले समय में ऐसा ना हो कि इंडिया की ये जो कैपेसिटी है या फिर ये साउथ एशियन रीजन की जो कैपेसिटी है इसको कोई और ओवरटेक कर ले, कोई और कंट्री इसको ऑक्यूपाई कर ले, इसके लिए हमें क्या मेजर्स लेने चाहिए उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो देखिए बांग्लादेश के बारे में देखें दोस्तों, तो बांग्लादेश क्या है, थर्ड पोजीशन पे, प्लीज याद रखिएगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों वहां पर जो कॉस्ट है ना, प्रोडक्शन की जो कॉस्ट है वो बहुत कम है, और साथ में उन्होंने वेस्ट के साथ में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स कई सारे साइन किए हैं। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता गया, कई सारे साइन किए हैं। उसके कारण से क्या हो रहा है, बांग्लादेश का जो प्रोडक्ट होता है ना, क्लॉथ्स और टेक्सटाइल, वो फ्रीली मूव कर जाते हैं किसमें, यूरोपियन यूनियन, इन सब कंट्रीज के अंदर में। और इसके कारण में क्या है, बांग्लादेश का एक्सपोर्ट क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। अब इसका अभी नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको बताऊंगा इसके बेनिफिट बांग्लादेश को क्या मिल रहा है और इंडिया को इसका नुकसान क्या है। और दूसरी तरफ भारत की तरफ देखा जाए दोस्तों, तो ग्लोबल लेवल पर भारत फोर परसेंट शेयर क्या करता है, इंडिया, भारत, हमारा प्यारा भारत होल्ड करता है। लेकिन पोजीशन क्या है, फिफ्थ पोजीशन है एक्सपोर्ट के अंदर। क्या है, फिफ्थ पोजीशन है। ये चीज आपको देख ली। अब दोस्तों, अब आगे क्या, आगे दोस्तों एक स्टडी रोड मैप होना, कैसे कि आने वाले समय पे टेक्नोलॉजी का यूज कैसे किया जाए अपने प्रोडक्शन को इंक्रीज करने में। यह पूरे साउथ एशियन रीजन के लिए तो है ही, स्पेसिफिकली इंडिया के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि दोस्तों एक चीज और समझिए, अगर आप टेक्सटाइल इंडस्ट्री में अच्छा परफॉर्म करते हैं तो इसका डायरेक्ट इंपैक्ट दोस्तों किस पे पड़ता है, जॉब पर पड़ता है। अब इसके अंदर में एक और चीज समझने वाली बात है, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज के द्वारा दोस्तों पॉल्यूशन बहुत ज्यादा, water pollution almost 17 to 20 percent water pollution textile industries के द्वारा होता है। अब आप खुद लिंक करिए, साउथ एशियन रीजन अच्छा परफॉर्म कर रहा है, बट वेस्ट और वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ जा रहा है, क्लीन एनवायरनमेंट की तरफ जा रहा है, पॉल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट की तरफ जा रहा है। अब आप खुद सोचिए, उसमें अगर आपने टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट नहीं किया तो आप उनसे उस रेस के अंदर में पीछे रह जाएंगे। और वो रेस कई प्रकार की है। पहली, Technological advancement, artificial intelligence, three D printing, mapping, ये सारी चीजें अलग है। लेबर कॉस्ट को कैसे कम करना, ये एक तो उसमें पीछे रह जाएंगे। दूसरा दोस्तों आप किसमें रह जाएंगे, जो एम है, जो गोल है कंट्रीज का सस्टेनेबल डेवलपमेंट, उसमें भी पीछे रह जाएंगे। तो इसलिए दोस्तों वो होलिस्टिक वे में क्या कह रहे हैं दोस्तों कि साउथ एशियन रीजन को एक रोड मैप तैयार करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को पॉलिसीज बनानी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि दोस्तों भारत या फिर साउथ एशियन रीजन एक बहुत बड़ी अफोर्डेबल मार्केट है। यहां के जो आर्टिशियंस हैं, यहां के जो फोर्स है, वर्क फोर्स, वो बहुत स्किल्ड है, सौ सौ, दो सौ, दो सौ साल से इसमें एम्प्लॉयड है। यानी कि दोस्तों एक बहुत अफोर्डेबल मार्केट है और बहुत अफोर्डेबल वर्कफोर्स अवेलेबल है। अगर सही मायने में हमने पॉलिसी फ्रेमवर्क अच्छे से रखा जिसके अंदर में हम हर एस्पेक्ट को कवर कर रहे हैं, जैसे sustainable development, technological advancement, market की नीड। अब खुद सोचिए अफ्रीकन कंट्रीज दोस्तों कितनी बड़ी मार्केट है, कितनी बड़ी मार्केट है। अगर इंडिया इस फील्ड में, टेक्सटाइल फील्ड के अंदर में आगे आने वाले समय में ग्रोथ करता है हर एस्पेक्ट में, तो आप सोचिए कितनी ज्यादा जॉब क्रिएशन हम कर सकते हैं, एक्सपोर्ट को इंक्रीज कर सकते हैं, और साथ में दोस्तों हम जियोपॉलिटिकल लेवल पर भी अपनी प्रेजेंस को बना सकते हैं। कैसे? क्योंकि अफ्रीकन कंट्रीज की तरफ अगर आप देखें दोस्तों, पहले क्या था दोस्तों, एशिया बहुत बड़ी मार्केट थी, तो वेस्ट और डेवलप्ड कंट्रीज सारे के सारे एशिया में आए। अब सबके सब धीरे धीरे किसकी तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, अफ्रीकन कंट्रीज की तरफ। तो इंडिया स्पेसिफिकली इस फील्ड के अंदर में एक लीप अहेड ले सकता है आने वाले समय। अब बांग्लादेश और इंडिया का कंपैरिजन कई बार किया जाता है। बांग्लादेश के साथ सबसे अच्छी बात क्या थी दोस्तों, एक तो लेबर, इंडिया के रेस्पेक्ट में वहां की लेबर बहुत कम थे, और यहां पर एक और लेबर कम होने का उनको बेनिफिट क्या मिला, अगर आप बांग्लादेश की इकोनॉमी में देखें दोस्तों टेक्सटाइल बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है, तो और वहां पर दोस्तों वुमेन, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में वुमेन का एम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा होता है, और यहां पर हम थोड़ा सा लैक कर गए। तो दोस्तों ये हमारे लिए एक मौका एक और है कि आने वाले समय पे अगर हम टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज को फ्यूचर की नीड, फोर्थ रेवोल्यूशन की नीड, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की नीड के हिसाब से इंडिया में अडॉप्ट करें, वहां पर उसको आगे बढ़ाएं, तो उसके कई सारे मल्टीफोल्ड इफेक्ट देखने को मिलेंगे। पहली बात दोस्तों जॉब, और दूसरा दोस्तों जॉब के अंदर में ही विमेन, जो पिछड़ा तबका है, जो वल्नरेबल सेक्शन है, उसको भी क्या मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। और जब उनको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं दोस्तों, तो ऑलरेडी आपको पता है इकोनॉमिक एस्पेक्ट में कितनी हेल्प मिलती है, सोशियो इकोनॉमिक एस्पेक्ट में कितनी हेल्प मिलती है, हेल्थ सेक्टर में कितनी हेल्प मिलती है। तो आपको ये चीज भी एनालाइज करके रखनी है। इसमें ये चीज नहीं था, लेकिन मैंने ये एक्स्ट्रा एड ऑन किया है कि अगर भारत अच्छा परफॉर्म करता है टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अंदर में, तो क्या-क्या मल्टीफोल्ड इफेक्ट में हमें बेनिफिट्स देखने को मिल सकते हैं। क्लियर है? चलें अगले आर्टिकल की तरफ, चलें अगले आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं।
चलिए अगला आर्टिकल नाटो, यूक्रेन, रशिया, उससे रिलेटेड है। ऑलरेडी कई बार मैं डिस्कस आपसे कर चुका हूं। भारत ने यूएनएससी के अंदर में एब्सटेन किया कि हम वोट नहीं कर रहे हैं रशिया के अगेंस्ट में। अब प्रेजेंट टाइम में अगर आप मेरे प्यारे दोस्तों देखें तो आपको अचंभा नहीं होता है कि इतनी सारी कंट्रीज के मेंबर्स लगातार एक साथ कैसे भारत के अंदर में आ रहे हैं। इसराइल के पीएम साहब भी आ रहे हैं, जापान से भी आ गए, यूएस से भी आ गए, क्वाड की मीटिंग भी हो गई, ऑस्ट्रेलिया भी मीटिंग कर रहे हैं। दरअसल दोस्तों ये इंडिया को एक तरह से परसुएड करने की कोशिश कर रहे हैं कि आपका जो स्टैंड है यूक्रेन के ऊपर में, उसको आप दोबारा से रिविजिट करिए। हो सकता है आने वाले समय में आपको क्या हो, इसको चेंज करना पड़ सकता है। और कहीं ना कहीं ये एक तरह का प्रेशर माउंट किया जा रहा है भारत के ऊपर में, और यही पूरे इस आर्टिकल में देखा गया। और जो ये वेस्ट से बार-बार कंट्रीज आ रहे हैं, लोग आ रहे हैं, वो एक तरह का मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं। मैसेज क्या देने की कोशिश कर रहे हैं? India must shift its position on three counts. पहला क्या मैसेज है? To do more at the UN, यानी कि यूएन में जो आप एब्सटेन कर जाते हो ना, वो नहीं चलेगा, आपको या तो फेवर में करना पड़ेगा या तो अगेंस्ट में करना। दूसरा, आप रशिया से अपने जो ऑयल के जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उनको फर्दर आगे नहीं बढ़ाओगे। दूसरा और तीसरा चीज दोस्तों, आप कोई ऐसा सिविल और मिलिट्री सप्लाई पुतिन रजीम को नहीं करोगे। अब इस चीज से दोस्तों क्या निकलकर सामने आता है? इस चीज से एक चीज बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर निकल कर आती है कि रशिया और वेस्ट के जो रिश्ते हैं इस प्रेजेंट टाइम में दोस्तों, वो एक हद तक बहुत आगे तक बढ़ चुके हैं। और एटलीस्ट इसको सही होने में आने वाले समय में मुझे पर्सनली लगता है कम से कम 10 से 15 साल लगेंगे, क्योंकि जितने सैंक्शंस यूएस वेस्ट लगा रहा है रशिया के ऊपर में, रशिया उतने ही ज्यादा क्या करेगा, और ज्यादा हार्ड लाइन पे चलने की कोशिश करेगा। और उतना ही ज्यादा दोस्तों चाइना, रशिया, कोरिया, पाकिस्तान, इन सबका एक्सेस क्या होता जाएगा, स्ट्रांग होता जाएगा, और कहीं ना कहीं वेस्ट को इसका नुकसान होगा। और दोस्तों आपको ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूं कि यूएस की जो हेजेमनी है, यूएस जो वर्ल्ड में पावर है, वो क्यों है? अपने डॉलर के कारण में। और अगर प्रेजेंट टाइम में देखें, सऊदी अरेबिया चाइना के साथ में दोस्तों युआन में ट्रेड करने के लिए तैयार है, भारत युआन में ट्रेड करने के लिए तैयार है, ईरान युआन में ट्रेड करने के लिए तैयार है, भारत ईरान के साथ में रुपी में डील करने के लिए तैयार है। यानी कि दोस्तों कहीं ना कहीं वर्ल्ड लेवल पर जो यूएस का जो डॉलर का डोमिनेंस है वो क्या हो रहा है, धीरे धीरे कम हो रहा है। अब इस प्रेजेंट सिनारियो में इंडिया की पोजीशन को समझने की कोशिश करिए। ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं कि भारत के पास में दो ऑप्शन थे, या तो हम इधर जाएं या तो उधर जाएं। हमने क्या किया, हमने कहा हमारे दोनों इंटरेस्ट इंपॉर्टेंट है, हमें रशिया का भी सपोर्ट चाहिए, और हमें वेस्ट का भी सपोर्ट चाहिए, यानी कि यूएस का भी सपोर्ट चाहिए। रशिया का सपोर्ट इसलिए चाहिए दोस्तों, जब कभी आने वाले समय में पाकिस्तान के साथ हमारा कभी भी कॉन्फ्लिक्ट होता है तो रशिया दो लेवल पर काम कर सकता है। एक, इंडिया को हेल्प डायरेक्ट कर सकता है, दूसरा दोस्तों चाइना की इन्वॉल्वमेंट को भी क्या कर सकता है, रेस्ट्रिक्ट कर सकता है कि आप उसमें इन्वॉल्व नहीं होंगे। दूसरी तरफ देखा जाए वेस्ट की हमें इसलिए नीड है दोस्तों, चाइना को कैसे बैलेंस किया जाए, चाइना की जो एम्बिशियस पावर, मतलब पावर की जो भूख है ना, उसको कैसे कंट्रोल किया जाए, ये सारी की सारी चीजें। अब दोस्तों ऐसा होता क्या है, मतलब चीजें कैसे प्रेशर बनाई जाती है। मान के चलिए वेस्ट में किसी कंट्रीज के साथ में भारत की कोई डील है। अब वेस्ट आपको पता है वो हमेशा ही कहते हैं हम democratic principle, liberal, liberal, humanity, इन सब चीजों पे चलते हैं। वो ये कहेंगे कि आप एक स्टांस पे देखा जाए तो वेस्ट के साथ तो है नहीं, आप रशिया के साथ में, उस आइडियोलॉजी के साथ में, तो हम आपकी हेल्प क्यों करें, आपकी हेल्प क्यों करें। और वो इसका आधार क्या बनाएंगे कि आप चलिए वॉर जियोपॉलिटिक्स को छोड़ दीजिए, ह्यूमैनिटी को देखिए, कितना बड़ा ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हो रहा है, कितने लोग रिफ्यूजी क्राइसिस हो रहा है, कितने लोग अपने घरों को छोड़कर जा रहे हैं, मर रहे हैं, क्या इंडिया इसमें भी स्टैंड नहीं लेगा? ऐसे प्रेशर बनाया जा रहा है। इंडिया के ऊपर यह भी कहा जा रहा है कि हिस्ट्री की जब बुक्स लिखी जाए तो भारत के बारे में क्या लिखा जाएगा, भारत को सोचना चाहिए। यानी कि वेस्ट इतना ज्यादा प्रोवोक करने की कोशिश कर रहा है। कई सारे लोग एस फोर हंड्रेड के ऊपर में सैंक्शंस लगाने की बात कर रहे हैं, काटसा के ऊपर सैंक्शंस लगाने की बात कर रहे हैं। ये कह रहे हैं कि इंडिया तो हमेशा दूसरों की हेल्प पे रहा है। अब ये सब प्रेजेंट सिनारियो में ये क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, इंडिया को तो प्रोवोक करने की कोशिश कर रहे हैं और इंडिया के ऊपर में प्रेशर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। बट इंडिया प्रेजेंट टाइम में बहुत मैच्योरली काम कर रहा है। इंडिया प्रेजेंटली अपने इंटरेस्ट को प्राइमा फेसी सबसे आगे रख रहा है। उसके इंटरेस्ट क्या है? ऑयल, ऑयल से रिलेटेड सस्टेनेबिलिटी, रिलायबिलिटी, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। हमारी इकोनॉमिक क्राइसिस कितना बड़ा हो जाएगा आप खुद सोचिए। तो ये क्या है, इंपॉर्टेंट है। इसलिए भारत ने कहा कि हम रशिया से ऑयल खरीदेंगे। भारत के लिए इंपॉर्टेंट है कि हमें टू फ्रंट पे वॉर लड़ने की आने वाले समय पे कोई सिचुएशन हो सकती है। हमारी नीड अलग है, हमारे साथ में उसकी यूएस की बॉर्डर नहीं लग सकती है, यूएस आके यहां पर लड़ाई नहीं करेगा, इंडिया की अपनी खुद की नीड है। तो वहां पर इंडिया को अपने सब अपने लिए क्या लेना पड़ा, स्टैंड अलग से लेना पड़ा है। ठीक है, तो ये देखते हैं ये प्रेशर के आगे क्या होता है, कैसे होता है। बट ये चीज मैंने आपको यहां पर, ठीक है, उसके लिए ऑप्शन देखा जा रहा है दोस्त, इंडिया और रशिया से ऑयल लेने के लिए या तो रूपी बेस्ड भी देखा जा रहा है कि रूपी बेस्ड अकाउंट रशिया के जो कंपनीज हैं वो कहाँ करें, ओपन करें, इंडिया में ओपन करें, फिर यहाँ पर ट्रांजैक्शन हो। एक ऑप्शन यूपीआई का भी कई लोग सजेशन दे रहे हैं कि यूपीआई को भी यूज किया जा सकता है ट्रांजैक्शन के लिए। यूपीआई तो आपको पता है इतने बड़े अमाउंट के लिए कहाँ होगा, बट ये वाला ज्यादा फीजिबल है, या फिर युआन के अंदर में, क्योंकि देखिए वही ऑलरेडी उस दिन मैं आपको बता रहा था कि इतनी बड़ी करेंसी के अंदर में ट्रांजेक्शन करना है तो ये हो सकता है कि युआन बेस्ड करेंसी में भी क्या हो सकता है, ट्रांजैक्शन हो सकता है आने वाले समय में, वो देखेंगे। बट इंडिया ने क्लियर कर दिया कि हम रशिया के साथ ऑयल अभी क्या करने वाले हैं, परचेस करने वाले हैं। ठीक है, चलें आगे बढ़े, ठीक है चलें।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला इकोनॉमिक एडवांसमेंट से रिलेटेड है ये भी। ये आर्टिकल क्या कह रहा है कि कोविड हुआ, पूरी सप्लाई साइड बर्बाद हो गई, सब कुछ बर्बाद हो गया, अब धीरे धीरे हम ग्रोथ की तरफ जा रहे हैं। अब ग्रोथ की तरफ जा रहे हैं तो इसको कहीं ना कहीं हमें मिस नहीं करना है। इस पूरे आर्टिकल का सार आपको बताने की कोशिश करता हूं। एक कॉन्सेप्ट होता है प्राइवेट कंजम्पशन। प्राइवेट कंजम्पशन दरअसल दोस्तों हमारी पूरी इकोनॉमी, हमारी पूरी जीडीपी इसी पर ही डिपेंडेंट है, इसी पर ही डिपेंडेंट है। प्राइवेट कंजम्पशन यानी कि आप, मैं कितना ज्यादा मार्केट में जाके कंज्यूम कर रहे हैं, कंजम्पशन कर रहे हैं। मान के चलिए सरकार की तरफ से बेनिफिट होने के कारण में सप्लाई साइड सुदृढ़ हो जाए, बट मेरे पास, आपके पास पहले के बराबर की इनकम नहीं अवेलेबल। अगर इनकम नहीं है तो हम जाकर वहां पर कुछ खरीदेंगे नहीं, यानी कि हम कंज्यूम नहीं करेंगे। अब जब कंज्यूम नहीं करेंगे दोस्तों तो जीडीपी में कंट्रीब्यूशन कैसा होगा? इसीलिए दोस्तों सारे इकोनॉमिस्ट एक सुर में बार-बार ये कहते हैं कि आप सप्लाई साइड की तरफ पे तो ध्यान दीजिए, बट डिमांड साइड यानी कि दोस्तों कंजम्पशन को हमेशा इंक्रीज करने की कोशिश करिए। बट प्रेजेंट टाइम में अगर देखा जाए दोस्तों तो कंजम्पशन को इंक्रीज करने के लिए भारत सरकार की तरफ से कोई पॉजिटिव या कह लीजिए कोई मेजर स्टेप नहीं लिया गया। जैसे सबने उम्मीद करी थी कि कंजम्पशन को इंक्रीज करने, कंजम्पशन को इंक्रीज कैसे होगा, आपके हाथ में पैसा आएगा, इनकम। अब आपको सोचिए दोस्तों, कोविड के कारण में लोगों की जॉब चली गई, कोविड के कारण में काफी सारी चीजें बहुत ड्रास्टिकली चेंज हो चुकी। और दोस्तों दो साल में कई बार बिहेवियरल चेंजेस भी ऐसे हो जाते हैं कि मान के चलिए किसी चीज के आप पिछले दो साल पहले आपको कंजम्पशन आप करते थे, बट ऐसे बिहेवियरल चेंज होंगे कि अब आप उनको कंज्यूम नहीं कर रहे हैं। और ये बिहेवियरल चेंज देखा गया है मार्केट के कि हमारी जीडीपी तो ग्रो कर रही है, बट एक्चुअली में जो कंजम्पशन है वो ग्रोथ नहीं कर पा रहा। तो दोस्तों कई बार आपको मैंने बताया बलूनिंग इफेक्ट, यानी कि प्रोडक्शन और कंजम्पशन वो इंक्रीज नहीं हो रहा, बट जो मार्केट में इन्फ्लेशन टैक्स ये सब है उसके कारण में जीडीपी इंक्रीज होती जा रही है, गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर के कारण में जीडीपी इंक्रीज होती जा रही है, बैलूनिंग इफेक्ट, और इसी को बोलते हैं जॉबलेस इकोनॉमिक ग्रोथ। और दोस्तों लास्ट लाइन उन्होंने ये बोली कि अगर आपको इकोनॉमिक ग्रोथ बनाकर रखना है, जीडीपी को आगे बढ़ाना है, तो आपको प्राइवेट कंजम्पशन को इंक्रीज करना पड़ेगा किसी भी कीमत। आपने सुना होगा मार्केट वर्ड बार बार यूज किया जाता है। मार्केट वर्ड का फायदा है क्या? यही तो फायदा है। वहां पर लोग खरीदते हैं, वहां पर पैसा खर्च करते हैं, यानी कि कंज्यूम करते हैं, तभी तो वो क्या करता है लोगों को, मान के चलिए आज दस चॉकलेट की डिमांड है, कल सौ चॉकलेट की डिमांड हो। अब जैसी डिमांड होगी यानी कि कंजम्पशन के लिए लोग क्या करेंगे, हमें खरीदना है, प्राइवेट कंजम्पशन इंक्रीज हो गया, क्या होगा, तुरंत नए नए इन्वेस्टमेंट आ जाएंगे, तुरंत उतनी ज्यादा फैक्ट्री लग जाएंगी, उतना ज्यादा प्रोडक्शन बढ़ जाएगा इसका। यानी कि दोस्तों जो ये प्राइवेट कंजम्पशन होता है ना, ये इन्वेस्टर को क्या करता है, मोटिवेट करता है। अभी आप टैक्स में और जगह पे रिबेट देके मान के चलिए प्रोड्यूसर को ले भी आए, बट कंजम्पशन ही नहीं होगा, उसने जो प्रोड्यूस किया वो सेल ही नहीं होगा, तो जीडीपी में कंट्रीब्यूशन कैसे होगा। इसलिए दोस्तों कई सारे लोगों ने सजेशन दिया कि आप क्या कर सकते हैं कंजम्पशन को इंक्रीज करने के लिए, कोई एक डायरेक्ट कैश बेनिफिट, जैसे आपने क्या किया है पीएम किसान सम्मान निधि, डायरेक्ट आप अकाउंट में कैश प्रोवाइड कराते हैं, ऐसी कोई जो बहुत ही वीकर सेक्शन है हमारी कंट्री का, उनको कोई ऐसी, ऐसी स्कीम प्रोवाइड कराई जा सकती है। पहला ऑप्शन ये दिया गया, जिससे क्या होगा, डायरेक्टली हमारी क्या होगी, कंजम्पशन इंक्रीज होगी, पहला ऑप्शन। दूसरा ये दिया गया कि जो टैक्स लग रहा है फ्यूल के ऊपर में, दरअसल दोस्तों पैसा मान के चलिए पहले तीन सौ रुपए था किसी के पास इनकम थी एग्जाम्पल, उसमें से वो पहले पचास रुपए तेल पे, ऑयल पे खर्च करता था, फ्यूल पे, बाकी ढाई सौ रुपए होते थे, पचास रुपए अपने बचा लिए, दो सौ रुपए खर्च कर लिए। बट प्रेजेंट टाइम में ड्यू टू इन्फ्लेशन चीजें क्या हो रही है, महंगी होती जा रही है, फ्यूल भी महंगा हो गया, अब सौ रुपए का उसे फ्यूल खर्च करना पड़ रहा है, सौ रुपए उसे बचाने पड़ रहे हैं, क्योंकि हेल्थ क्राइसिस ऐसा हुआ, सबको पता है सेविंग की तरफ ज्यादा जा रहे हैं, कंजम्पशन की तरफ कम जा रहे हैं। अब उसके कारण में कंज्यूम कितना कर रहे हैं दोस्तों, सिर्फ बचा कितना, सौ रुपए। तो क्या हम टैक्स इसके ऊपर में, फ्यूल के ऊपर में अगर टैक्स हम कम करेंगे तो उसके कारण में एक और चीज बेनिफिट मिलेगा कि उसके हाथ में डिस्पोजेबल इनकम बढ़ जाएगी। अब जब डिस्पोजेबल इनकम बढ़ जाएगी तो कंज्यूम ज्यादा करेगा, और जब कंज्यूम करेगा दोस्तों तो हमारी जीडीपी में कंट्रीब्यूट। हर कोई बार बार यही सजेशन दे रहा है दोस्तों कि प्राइवेट कंजम्पशन को कैसे इंक्रीज किया जाए। ठीक है दोस्तों, ये पूरे आर्टिकल का क्रक्स है जो मैंने आपको बहुत एक्सपेंशन और बहुत ही उसमें समझाने की कोशिश करी मैंने आपको। आई थिंक आपको ये चीज समझ में आ चुकी होगी। चलिए आगे बढ़े अगले आर्टिकल की तरफ। दो दिन से लाइव क्यों नहीं, भाई परसों तो संडे था और उससे पहले न्यूज़पेपर नहीं आया था, याद रखिए होली के अगले दिन न्यूज़पेपर नहीं आता है, तो किस चीज़ का सेशन ले, इसलिए सेशन नहीं था। ठीक है, तो याद रहेगा दोस्तों जीडीपी के अंदर में प्राइवेट कंजम्पशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। प्राइवेट कंजम्पशन का मतलब क्या, डिमांड। और दोस्तों हमेशा डिमांड लेड ग्रोथ जो होती है वो इकोनॉमिक के लिए क्या होती है, बहुत अच्छी होती है, क्योंकि डिमांड लेड ग्रोथ क्या होती है, वो जॉब क्रिएशन भी करती है और रिलायबिलिटी भी लाती है और लॉन्ग टर्म के लिए होती है। ठीक है दोस्तों, क्लियर है? ठीक है, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। चलें आगे बढ़े। तो demand led private consumption already आपको ऑलरेडी ये सब चीजें मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं और ऑलरेडी बता चुका हूं कि इसीलिए आपको ध्यान होगा कि डिमांड या एक्सपेंडिचर इंक्रीज हो, इसलिए आपके लिए सरकार ने एक बहुत अच्छी स्कीम लेकर आए थे कि सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने भी एम्प्लॉयज होते हैं ना, उनको घूमने के लिए पैसा मिलता है। अब कोविड आ गया था, अब कोविड के कारण में घूम तो सकते नहीं थे, इसलिए क्या किया था, जो आपको एलटीसी वगैरह मिलता है उसको एक कूपन मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? कूपन मिल जाएगा। दिवाली का टाइम है, जाइए अठारह परसेंट से ज्यादा की जीएसटी वाला कोई भी सामान इस कूपन से खरीदिए, ठीक है, आपको ये मतलब इससे आप खरीद सकते हैं, जितने पैसे का घूमने जा रहे थे उतने का आपको क्या मिलेगा, कूपन मिल जाएगा, आप खरीद सकते हैं। इससे क्या हुआ, मार्केट में आपने कंज्यूम किया, किसी प्रोडक्ट को कंज्यूम किया। अब कंज्यूम किया तो क्या होता है, डायरेक्ट हमारे कंट्रीब्यूशन किसमें करता है, जीडीपी के अंदर में कंट्रीब्यूट करता है। ठीक है, तो ये सारी की सारी चीजें हैं, मतलब जीडीपी को कैसे आगे बढ़ाया जाए, ये सारे के सारे फंडे होते हैं। बट मेरा पर्सनल सजेशन हमेशा ही रहता है दोस्तों कि हमारी इकोनॉमी हमेशा पूरे पिछले टाइम से देख लीजिए एक्सपेंडिचर बेस्ड इकोनॉमी रही। अगर आप एक्सपेंडिचर को इंक्रीज नहीं करेंगे, यानी कि कंजम्पशन को इंक्रीज नहीं करेंगे, प्राइवेट कंजम्पशन इंक्रीज नहीं होगा, तो इकोनॉमी लंबे समय तक सस्टेन नहीं कर पाएगी। चलें आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। फ्रीडम, हिजाब वाला पूरा का पूरा मैटर, बहुत शांति और ठंडे दिमाग से पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करें, वरना खुद पढ़ने जाओगे तो बहुत कुछ कंफ्यूज हो जाओगे, अलग अलग टाइप से अलग अलग चीजें शुरू करी गई। सबसे पहली बात, हिजाब वाले मैटर में इन्होंने यहां पर दो दोनों एग्जाम्पल देने की कोशिश करी। हिजाब वाला मैटर है क्या? हिजाब वाला मैटर आपको ऑलरेडी पता है, सुप्रीम कोर्ट में केस जा चुका है। वहां पर जो कर्नाटका हाई कोर्ट थी उन्होंने बोला था कि एसेंशियल प्रैक्टिस में नहीं आता है। एसेंशियल प्रैक्टिस मतलब कि इस्लाम का एक एसेंशियल हिस्सा नहीं है। ऐसा नहीं है कि अगर इसको आप फॉलो नहीं करेंगे तो आप रिलीजन को फॉलो नहीं करेंगे। अगर ऐसा होता तो आपके फंडामेंटल राइट आर्टिकल 25 का वायोलेशन होता और हम इसको अलाउ कर देते। चलिए यहां तक ठीक है। अब दोस्तों फ्रीडम की बात आती है। इस पूरे आर्टिकल से मैं जो आपके लिए लेकर आया हूं फ्रीडम से रिलेटेड बात लेकर आया हूं। और फ्रीडम पे जब हम जाते हैं दोस्तों तो फ्रीडम दो प्रकार की होती है, आपको ऑलरेडी इसके बारे में डिस्कस कर चुका हूं। एक प्राइवेट स्फीयर में फ्रीडम होता है, यानी कि आप और मैं अपने घर में क्या कर रहे हैं वो एक, एक फ्रीडम होता है, और एक पब्लिक स्फीयर में फ्रीडम होता है। तो ये फ्रीडम वाला कॉन्सेप्ट आया कहां से दोस्तों? सरकार बनने से पहले, ये सरकार जब कभी बनी होगी उससे एग्जिस्टेंस से पहले लोग अपने विल के ऊपर में काम करते, जिसकी लाठी उसकी भैंस। मुझे समझ आया उठा लिया, मुझे समझ में आया मैंने यहां से सामान ले लिया, मुझे समझ में आया इसका प्रोडक्शन कर दिया। यानी कि दोस्तों कोई रूल बेस्ड ऑर्डर नहीं था। अब ऐसे लगा भैया यहां से तो सबसे बड़ा कंसर्न क्या निकल कर आया, सिक्योरिटी। सिक्योरिटी कंसर्न है ही नहीं। तब यहां पर एक कॉन्सेप्ट निकल कर आता है कि हमें गवर्नमेंट को स्टैब्लिश करना, यानी कि गवर्नमेंट को स्टैब्लिश करेंगे तो हम गवर्नमेंट को क्या करते हैं, एक कॉन्ट्रैक्ट करते हैं गवर्नमेंट और अपने बीच में। अभी मेरे पास 100 काम करने की फ्रीडम है, अब मुझे पता है कि जब सरकार बनेगी तो ये 100 काम करने की फ्रीडम मेरे पास नहीं होगी। यहीं से दोस्तों एक कॉन्सेप्ट निकल कर आता है सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी। क्या हुआ, सारे लोग एक साथ आए, मैं थ्योरी बता रहा हूं ये, सारे लोग एक साथ आए, उन्होंने कहा कि जी हम क्या करते हैं, अपने इन इन फ्रीडम्स को क्या करते हैं, सरेंडर करते हैं, अपने इन इन राइट्स को हम सरेंडर करते हैं, और ये कहते हैं कि इनकी रक्षा कौन करेगा, स्टेट करेगा।
यानी कि दोस्तों यहां से एक चीज निकल कर आती है, मैंने कुछ फंडामेंटल राइट्स, कुछ अपने जो कहते हैं ना फ्रीडम्स, उनको सरेंडर कर दिया और कुछ फंडामेंटल राइट्स, कुछ राइट्स अपने पास रखे। यहीं से दो कॉन्सेप्ट निकल कर आते हैं, एक प्राइवेट स्फीयर और एक पब्लिक स्फीयर। पब्लिक स्फीयर यानी कि स्टेट, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट उनको रेगुलेट करेगी कि आप ये चीज कर सकते हैं, ये चीज नहीं कर सकते। और दूसरी तरफ देखा जाए प्राइवेट स्फीयर ऐसा है जहां पर मैं कर सकता हूं, कुछ भी कर सकता हूं। अब दोस्तों यहीं से कंट्रीज का क्या होता है, कैटेगराइजेशन होता है, लिबरल और इलिबरल कंट्री। लिबरल कंट्री वो होती है जहां पर प्राइवेट स्फीयर के अंदर में जो फ्रीडम होते हैं ना वो बहुत ज्यादा होते हैं, बहुत ज्यादा होते हैं। प्राइवेट स्फीयर यानी कि आप इंडिविजुअल लेवल पर कुछ भी कर सकते हैं, आपके ऊपर में वहां पर कोई स्टेट आके इंटरफेरेंस नहीं करेगा। लेकिन दूसरी तरफ जो इलिबरल कंट्रीज होती हैं वहां पर दोस्तों प्राइवेट लेवल पर, प्राइवेट इंडिविजुअल लेवल पर फ्रीडम बहुत कम होते हैं, पब्लिक लेवल पर रिस्ट्रिक्शन ज्यादा होते हैं, पब्लिक लेवल पर आपने सरेंडर कर दिया। आई थिंक यहां तक आपने कैटेगराइजेशन समझ लिया पूरा का फ्रीडम और से। अब क्वेश्चन हिजाब वाले से कनेक्ट करते हैं। जब हिजाब वाला मैटर आता है दोस्तों तो मेजर क्वेश्चन ये आता है कि जो आप हिजाब पहन रहे हैं क्या वो अपनी मर्जी से पहन रहे हैं या सोसाइटी के प्रेशर के कारण पड़ रहे हैं। यानी कि दोस्तों आर्टिकल 25 क्या कहता है, किसी चीज को अगर आप अपने कॉन्शियस से प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उसको माना जाएगा कि आपके फ्रीडम यानी कि फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन। पहला क्वेश्चन यही है दोस्तों, प्लीज समझिए। One, whether Muslim women freely choose to wear the hijab or do so because they are socially conditioned that al-haya, modesty is women's virtue. या फिर वो सोसाइटी में वहां पर जो लिखा है कि अल हया होना चाहिए, मॉडेस्टी होनी चाहिए, उसके कार्ड में पहन रहे हैं। पहला तो क्वेश्चन यही आता है। दूसरा क्वेश्चन ये आता है दोस्तों कि फ्रीडम जो आपका इंडिविजुअल है, जिसके अंदर में आपने ये चूज किया है कि मेरे पास में प्राइवेट स्फीयर में है, ये क्या है पब्लिक स्फीयर में है, क्या वहां पर स्टेट रिस्ट्रिक्शंस लगा सकता है या नहीं लगा सकता, ये क्वेश्चन आता है। अब सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी आपको बता दी मैंने कि पब्लिक स्फीयर और प्राइवेट स्फीयर यही कहता है। पब्लिक स्फीयर में आप कुछ नहीं कर सकते, यानी कि स्टेट रिस्ट्रिक्ट कर देगा, प्राइवेट स्फीयर में आप कुछ भी कर सकते हैं। अब रिलेट करिए, भारत क्या है, सेक्युलर स्टेट है, और सेक्युलर स्टेट का मतलब क्या है दोस्तों कि आप रिलीजन जो है आपका वो प्राइवेट मैटर। तो देखिए कितना कंक्लूजन कैसे निकाल रहे हैं। पहले फ्रीडम बताया, फ्रीडम के अंदर में फिर ये बताया कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी क्या है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी के अंदर में आपको ये बताया कि पब्लिक और प्राइवेट स्फीयर क्या होता है, फिर उसके अंदर में ये बताया कि भारत एक सेकुलर स्टेट है और सेकुलर स्टेट के अंदर में रिलीजन क्या होता है, वो प्राइवेट मैटर होता है, प्राइवेट मैटर है। अब आ जाइए जजमेंट के ऊपर में।
हिजाब बैन नहीं किया गया है जैसे वेस्टर्न कंट्रीज में बैन किया गया है। यानी कि प्राइवेट एंटिटी के रूप में प्राइवेटली आप कभी भी पहन सकते हैं, आप प्राइवेटली कहीं घूमना चाहें वहां पे पहन सकते हैं, बट आप जब पब्लिक स्फेयर में जा रहे हैं, पब्लिक स्फेयर यानी कि स्कूल में जा रहे हैं, कॉलेज में जा रहे हैं, तब वहां पर क्या है दोस्तों, वो क्या है, पब्लिक स्फेयर वाला कॉन्सेप्ट आ गया ना, यानी कि यहां पर स्टेट यानी कि गवर्नमेंट क्या कर सकती है, इनको रिस्ट्रिक्ट कर सकती है, क्योंकि आपने सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी के अंदर में ये साइन कर रखा है। एक ट्रेडिशनली आपने ये कहा है कि हाँ ये वाले जो राइट्स हैं ये मेरे पास अवेलेबल नहीं है। यानी कि दोस्तों लॉजिकली अगर कंक्लूजन पे आया जाए तो ये कंक्लूजन आप समझ पा रहे हैं। अब दूसरी चीज इन पे बहुत अच्छा एग्जांपल दिया कि जब आप स्कूल में जा रहे हैं, यानी कि स्कूल में आपने एक इंस्टीट्यूशन के साथ में कुछ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया, वहां पर एडमिशन लिया, यानी कि दोस्तों उस पब्लिक स्फेयर के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस को आपको मानना पड़ेगा, आप वहां पर अपने विल के हिसाब से नहीं चल सकते। फॉर एग्जाम्पल अटेंडेंस, आप ये नहीं कह सकते कि भैया 80% अटेंडेंस मैंडेटरी नहीं की जा सकती, मैं तो अपने विल के हिसाब से चलूंगा या चलूंगी कि मुझे आना है या नहीं आना। यहां पर आप पब्लिक स्फेयर में आ चुके हैं। फिर समझिए, religion is a private private entity, private में आप कुछ भी करिए रिलीजन के साथ में, सेकुलर स्टेट में यही होता है। बट आप जब पब्लिक स्फेयर में जा रहे हैं तो आपको वहां पर क्या करना पड़ेगा, वहां पर आपको स्टेट और वहां पे जो रूल्स हैं रेगुलेशन उनको मानना पड़ेगा। और इसके अंदर में उन्होंने एग्जाम्पल वही देने की कोशिश करी कि आप मान के चलिए, एग्जाम्पल उन्होंने दिया कि आपको अटेंडेंस के लिए जाना है, अब ऐसा तो नहीं है ना कि आप वहां पर जाके कह सके कि नहीं मैं तो नहीं आऊंगा मेरे विल है, तो वहां पर वो स्कूल, रिलीजन और जो यूनिफॉर्म वाला जो मैटर है इनको अलग अलग करके देखना चाह रहे हैं। ठीक है, ये पूरे आर्टिकल के अंदर में ये सारी की सारी चीज ऐसे डिस्कस की गई है। आई थिंक मैंने आपको बिल्कुल क्लियरली समझाने की कोशिश करी। फिर समझिए, फ्रीडम समझा दिया, जजमेंट समझा दिया, फिर उसके बाद में social contract theory, private sphere, public sphere, private matter है रिलीजन, लेकिन आज पब्लिक स्फेयर में जा रहे हैं तो वहां पर क्या हो रहा है, हिजाब ऐसा नहीं है कि टोटली बैन कर दिया गया है, वो स्कूल में वहां पर यूनिफॉर्म है इसलिए उसको वहां पर अलाउ नहीं किया गया। क्यों? क्योंकि आपने एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट किया है, पब्लिक स्फीयर में कॉन्ट्रैक्ट किया है कि आप जब पब्लिक में जाएंगे तो ये राइट्स आपके पास अवेलेबल नहीं है, वहां पर रिस्ट्रिक्शंस लगाई जा सकती हैं, उसके बेसिस पर रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई है। और ऑलरेडी मैंने आपको कई बार बताया कि ये केस अगर आर्टिकल 19, आर्टिकल 20 इन पे लड़ा जाता या 21 तो ज्यादा बेटर होता रादर देन आर्टिकल 25, क्योंकि एसेंशियल प्रैक्टिस टेस्ट आप कैसे स्टैब्लिश करेंगे कि ये चीज एसेंशियल है या नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कल को कोई बहुत हीनस या इनह्यूमन एक्टिविटी है और अगर वो किसी टेक्स्ट में मेंशन है तो क्या आप उसको अलाउ कर दोगे क्या? नहीं। आपको rather than religious text book के अलावा आपको वैल्यूज, प्रिंसिपल्स, फंडामेंटल्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, उसके ऊपर देखना चाहिए। क्या इक्वालिटी के अगेंस्ट है? क्या आपको जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन स्पीच मिला है उसके अगेंस्ट है क्या? क्या आपके पास में जो राइट टू लिव या आपको जीने का जिस तरीके प्रकार के तरीके का अधिकार है, पहनने ओढ़ने का अधिकार है, क्या उसके अगेंस्ट है क्या? अगर उस वे में जाया जाता तो हो सकता है कोर्ट के अंदर में इसकी जजमेंट कुछ अलग प्रकार की होती दोस्तों। ठीक है, क्लियर है? ठीक है दोस्तों, क्लियर है? चलें आगे बढ़े, अगला आर्टिकल देखते हैं। अगला आर्टिकल ये भी बहुत अच्छा आर्टिकल है। कहते हैं ना, जिसका काम उसी को साजे, दूजा करे तो ठेंगा बाजे, है ना, ऐसा करके बोलते हैं। इसमें इन्होंने कहा, बहुत अच्छा आर्टिकल है, सच बता रहा हूं, बहुत अच्छा आर्टिकल है, मेरे को पर्सनली भी अच्छा लगा। हमारे भारत के अंदर में कोई चीज एक बार शुरू हो जाती है तो हर कोई उसे ब्लाइंडली फॉलो करना शुरू कर देता है। उसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है plantation, tree, tree plantation. United General Assembly ने यह बताया कि 21 मार्च को क्या करेंगे, फॉरेस्ट से रिलेटेड ये पूरा का पूरा डे मनाया जाएगा, इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट हम सेलिब्रेट करेंगे। और कंट्रीज, कई सारी कंपनीज क्या, वो मतलब गवर्नमेंट्स क्या करें, लोगों को मोटिवेट करें कि ट्री प्लांटेशन करें। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि उन्नीस हजार करोड़ रुपए, उन्नीस हजार करोड़ रुपए मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट खर्च कर चुकी है प्लांटेशन की। अब इन्होंने बहुत लेजिटिमेट क्वेश्चन उठाया है। वो ये कह रहे हैं कहीं पर पेड़ लगा देना क्या वो फॉरेस्ट बनाना हो गया क्या? ये बहुत अच्छा कह रहे हैं। वो कह रहे हैं आपका पेड़ लगाना ग्रीन कवर को बढ़ाना हो सकता है, कार्बन डाइऑक्साइड को कम करना हो सकता है, वहां पर एमिशन को कम करना हो सकता है, बट वो क्या फॉरेस्ट की कैटेगरी को करता है? फॉरेस्ट के अंदर में सिर्फ प्लांट्स नहीं होते, ट्री नहीं होते, फॉरेस्ट के अंदर में कई प्रकार के कंपोनेंट होते हैं। वाइल्ड लाइफ होता है, एक्वेटिक सिस्टम होता है, एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंसी होती है। तो दोस्तों वही वो क्वेश्चन कर रहे हैं, क्या क्या ट्री को लगाना आप फॉरेस्ट से कर, कर लोगे क्या? और इसीलिए वो बार बार कह रहे हैं कि ट्री प्लांटेशन को आप फॉरेस्ट से कवर कैसे कर सकते हो, क्योंकि फॉरेस्ट कॉम्प्लेक्स इकोसिस्टम है जहां पर दोस्तों कई साल लग जाते हैं उसको बनाने के अंदर में, कई साल लग जाते हैं। बिल्कुल सही बात है। जहां पर क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, वाटर, सॉइल, इनके बीच में क्या होता है, एक इंटरकनेक्शन होता है। बिल्कुल सही बात है। अब इसमें एक और इन्होंने बहुत अच्छी चीज बताई, इन्होंने एक और एग्जाम्पल, बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया है कि हम क्या करते हैं कि कहीं का पेड़, मान के चलिए नीम, एग्जाम्पल बहुत अच्छा दिया कि नीम का पेड़ भारतीय है, बिल्कुल सही बात है, इंडिजिनस है, बट ये इंडिजिनस का जो कॉन्सेप्ट है गलत है। भारत अपने आप में बहुत डाइवर्स कंट्री है। अब ऐसा नहीं है कि भारत के किसी हिस्से के अंदर में नीम इंडिजिनस है तो अगर वेस्टर्न घाट में चले, ईस्टर्न घाट में, वेस्टर्न घाट में चले जाओ तो वहां पर भी नीम क्या है, इंडिजिनस है। वहां का जो प्लांट का सिस्टम है, वहां का जो एनवायरमेंट है वो अलग है, तो वहां की जो स्पीशीज हैं वो अलग प्रकार की होती हैं। और उन्होंने एक बहुत एग्जाम्पल दिया है, क्लासिक एग्जाम्पल दिया है ग्रासलैंड से रिलेटेड।
ग्रेट इंडियन बस्टर्ड ऑलरेडी आप सब पढ़ चुके हैं इसके बारे में, सबसे बड़े पक्षी जो अब खत्म होने की कगार पे राजस्थान में पाए जाते थे। वहां पर दोस्तों हमने प्लांटेशन के रूप में हमने क्या किया, पेड़ लगाने शुरू किए, ट्रीज लगाने शुरू किए। यानी कि दोस्तों धीरे धीरे क्या हो गया, आपका जो नेचुरल ग्रासलैंड था वो कन्वर्ट होना शुरू हो गया किसमें, प्लांट, श्रब, इनके अंदर में। और एक मेजर रीजन ये भी है दोस्तों कि ये जो हैबिटेट चेंज हुआ है ना, उसके कारण में भी दोस्तों ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की क्या हुए, पॉपुलेशन कम। यानी कि दोस्तों ये कहना क्या चाह रहे हैं कि आप जो प्लांट कर रहे हैं वो राइट ट्री होना चाहिए और राइट प्लेस पर होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप कहीं पर भी कोई भी पौधा प्लांट कर दें, क्योंकि हमें नहीं पता कि इसके कितने ज्यादा कैस्केडिंग इफेक्ट्स हमारे एनवायरनमेंट एंड इकोसिस्टम पे देखने को पड़े, जिसका एग्जांपल उन्होंने इसके तहत दिया। यानी कोई कह रहे हैं कि प्लांटेशन नो डाउट बढ़िया चीज है, करना चाहिए, बट उससे पहले लोगों को अवेयर करना पड़ेगा कि भैया इस एरिया के अंदर में या इस जियोग्राफिकल लोकेशन के अंदर में कौन से प्लांट्स की नीड है, इस एरिया के अंदर में कौन से प्लांट्स ज्यादातर क्या रहते हैं, सक्सेसफुल रहते हैं, कौन से प्लांट्स दोस्तों क्या हेल्प कर सकते हैं, हमारे एनवायरनमेंट को हेल्प कर सकते हैं, और कौन से प्लांट हमारे यहां के इकोसिस्टम को दोबारा से सस्टेनेबल बना सकते हैं। ये पूरे के पूरे उसके आर्टिकल के अंदर में डिस्कस करने की कोशिश की गई है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, क्लियर है? चलें आगे बढ़े, आगे बढ़े अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल अगर देखें तो भारत के अंदर में ऑलरेडी अभी जैसे मैंने आपको टाइगर से रिलेटेड बताया, चीता को रिलोकेट किया जा रहा है। और चीता से रिलेटेड आप जानकर हैरान रह जाएंगे दोस्तों कि भारत के अंदर में चीता की पॉपुलेशन कभी कम नहीं थी, अब जो एक्सटेंट की कैटेगरी में आ चुका है, यानी कि चीता को हमें दोबारा से क्या करना पड़ रहा है, दूसरी कंट्री से लाना पड़ रहा है। और कहां से, अफ्रीका के नामीबिया से लाना पड़ रहा है। और ईरान से भी हमने कोशिश करी, ईरान वाला अभी बात चल रही है। वैसे दो तरह के चीता होते हैं, आप सभी को पता होगा, एशियाटिक और क्या नाम है ईरानियन। जो एशियाटिक और अफ्रीकन, ये दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। चीता उसके बारे में भी देखेंगे। भारत के अंदर में चीता खत्म कैसे हुए दोस्तों? भारत के अंदर में चीता खत्म होने का सबसे बड़ा रीजन ये बताया जाता है हंटिंग। शौकिया तौर पर उनको घरों में कैद करके रखना। अभी आपको एग्जांपल दूंगा ना, आप हैरान रह जाओगे। मुगल राजा साहब अकबर जी के अगर पास में देखा जाए तो आप देखिए हजार के करीब तो चीता थे उनके पास में कैद, हजार चीता उनके पास कैद थे। और अगर कैट, बाघ वगैरह इन सबको मिला दिया है तो नौ हजार कैट थे उनके सेंचुरी उन्नीस सौ पंद्रह सौ पचपन छप्पन से देखा जाए सोलह सौ पांच के आसपास में इतने ज्यादा चीता को उन्होंने कैद कर रखा। टीपू सुल्तान का भी एग्जाम्पल इसमें दिया हुआ है उन्होंने।
और दोस्तों आपने साथ में एक और चीज नोटिस करी होगी कि ब्रिटेन के जब लोग आए तो वो क्या करते थे, शिकार करने जाते थे, स्पोर्ट्स की तरह इसको लेते थे, और इसके कारण से धीरे धीरे चीता की पॉपुलेशन कम होनी शुरू होगी। अब अगर आप उसके देखें रेंज देखें एशियाटिक चीता की ब्रिटिश पीरियड के अंदर में, तो देखिए यहां पर भी मिलता था, पाकिस्तान के अंदर में भी 1940 में यहाँ पे, 1932 में यहाँ पे, 1967, 1910, 1912, 1894, देखिए कहां कहां मिलता था, कहां कहां मिलता था। हिस्टोरिकल रेंज देखिए दोस्तों, आप आप खुद सोचिए कितने ज्यादा चीता कहां कहां अवेलेबल थे पूरे इंडिया के अंदर में। बट अब कम क्यों हो गए? रीजन क्या कम हो गए दोस्तों? कि रीजन क्या है? सबसे पहला क्या है? हंटिंग, ठीक है दोस्तों, हंटिंग, हैबिटेट का लॉस, ठीक है दोस्तों, हैबिटेट का लॉस। तीसरी चीज क्या होगी दोस्तों, वहां पे मतलब हंटिंग के बाद में एक और क्या, उसको कैप्टिव उसमें रखना और उसके कारण उनकी ब्रीडिंग नहीं हो पाती, मतलब उनको कैद करके रखना, उनको अपने पास में एक रखना और उसके कारण उनकी ब्रीडिंग नहीं हो पाती थी और उसके कारण पॉपुलेशन नहीं बढ़ती थी। ये सारे के सारे कारण हो गए। तो आखिर क्यों करना चाहिए हमें चीता को दोबारा से री इंट्रोड्यूस? जीएस पेपर थ्री कंजर्वेशन के अंदर में आ सकता है। दरअसल इस चीज को समझिए दोस्तों कि एक एनवायरमेंट, एक इकोसिस्टम नेचुरली जब बना होता है तो उसके कई सारे प्रेडेटर होते हैं, कई सारे प्रे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए जिनको चीता खाता हो, चीता जिनको क्या करता हो, जिनका शिकार करता हो, जिनको कंज्यूम करता हो, अगर वहां से चीता खत्म हो चुके हैं तो आप खुद सोचिए वो वाला प्रे जो जिनको खाता था वो कितना ज्यादा उसमें बढ़ जाएगा और इससे हमारा जो फूड चेन है, फूड वेब, वो क्या होता है, डिस्टर्ब हो जाएगा। एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं बस। तो दोस्तों हर किसी का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है एनवायरमेंट और इकोलॉजिकल एरिया के अंदर में सक्सेशन से रिलेटेड ऑलरेडी। दोस्तों ह्यूमन, हम सब तो बहुत छोटे इंसान है, प्राणी है, हमारे तो पता भी नहीं जनरेशन कब आई कब चली गई। इससे पहले ये नेचर या एनवायरमेंट या इकोसिस्टम था और आने वाले समय में रहेगा दोस्तों। तो चीता को ट्रांसलोकेट करने की, री इंट्रोडक्शन करने का प्लान बनाया गया भारत के अंदर में। आजादी के बाद से ही कोशिश चल रही है कि भारत के अंदर में कैसे दोबारा से री इंट्रोड्यूस किया जाए। और अभी प्रेजेंट टाइम में जहां तक देखने में मिल रहा है कि मध्य प्रदेश के नेशनल पार्क में इसको दोबारा से री इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा। प्लीज याद रखिए कहां कहां से आ रहा है, नामीबिया, बोत्सवाना और साउथ अफ्रीका से प्लान चल रहा है क्या, चीता को लाने के लिए। कहां पर रिलोकेट किया जाएगा दोस्तों? Kuno Palpur national park. Please याद रखिएगा, आपसे क्वेश्चन पूछ लेंगे ये कहां पर है, मध्य प्रदेश के अंदर में, क्योंकि इसकी लोकेशन ऑलमोस्ट, मतलब इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन भी बिल्कुल सेम है, यहाँ पर सर्वाइव भी कर सकते हैं, यहाँ पर इनके लिए प्रे भी अवेलेबल है। तो ये सारी की सारी चीजें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं आपके इंपॉर्टेंट एग्जाम पर्सपेक्टिव से, ये सारी की सारी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। ठीक है, अब एक बार Prelims के हिसाब से आईयूसीएन स्टेटस वगैरह देख लेते हैं। मैंने आपको बताया एक अफ्रीकन चीता होते हैं, एक एशियाटिक चीता होते हैं। तो एशियाटिक चीता देखिए क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, प्लीज ये डिफरेंशिएट करके रखिए। अफ्रीकन वल्नरेबल होते हैं, जो एशियाटिक चीता है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है दोस्तों, प्लीज याद रखिएगा। अगर इनके बाद में देखा जाए, इसके बारे में देखा पैंसठ सौ से लेके सात हजार के आसपास अवेलेबल है, लेकिन ये देखिए सिर्फ और सिर्फ चालीस से पचास अवेलेबल है, बस ऑलमोस्ट खत्म।
एशियाटिक चीता। इसलिए इंपॉर्टेंट है इनको बचाना, इसलिए इंपॉर्टेंट है इनकी पॉपुलेशन को, वरना आने वाले समय में ये भी बात रह जाएगी कि कभी यहाँ पर चीता हुआ करते थे, जैसे डायनासोर के बारे में हम बात, इसलिए दोस्तों इनको कंजर्व करने की जरूरत है दोस्तों। अब एग्जाम में एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है, इन साइज किसका बड़ा होता है दोस्तों? तो bigger in size as compare to Asiatic cheetah, कौन से? अफ्रीकन वाले साइज में थोड़े से बड़े होते हैं, किसके? वो एशियाटिक से। तो ये कौन सा है? अफ्रीकन है। तस्वीर आपके लिए ले आए हैं, इससे अगर मोटिवेशन लेना चाहो इस वॉलपेपर को डाउनलोड करके तो आप लगा सकते हो। और ये कौन सा है? ये एशियन है। ठीक है दोस्तों, कई बार यूपीएससी की टेंडेंसी होती है कि वो फीचर्स के ऊपर भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं। आईयूसीएन स्टेटस तो पूछेगा, कंफ्यूज करेगा आपको, करेगा कि कहेगा कि क्या नाम है एशियाटिक वल्नरेबल है और वो क्या है अफ्रीकन क्या है क्रिटिकली एंडेंजर्ड। तो आप कहोगे नहीं भैया हमें पागल बना रहे हो क्या है। ठीक है, तो आज के न्यूज़पेपर में जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे एग्जाम पर्सपेक्टिव से उनको हमने डिस्कस कर लिया है। अब क्वेश्चंस को देखते हैं। अफ्रीका, अफ्रीका, आज अफ्रीका अफ्रीका छाया हुआ है चारों तरफ, एनवायरमेंट उससे रिलेटेड। ग्रेट ग्रीन वॉल कहां पर है? अफ्रीका में। ये एक इनिशिएटिव है, क्या इनिशिएटिव? ये देखिए मैप पर जो अफ्रीकन जो रीजन है ना दोस्तों, वहां पे डेजर्ट, डेजर्टिफिकेशन, जमीन खराब होती जा रही थी धीरे धीरे। तो ये वहां पे जमीन खराब होने से दोस्तों सिर्फ ऐसा नहीं होता कि जमीन खराब हो गई फॉरेस्ट खत्म हो जाए, वहां पे रहने वाले लोगों के ऊपर बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ता है। जो लाइफस्टाइल होता है वो चेंज हो जाता है, इकोनॉमी वो खराब हो जाती है, लोगों के जो कहते हैं ना बीमारियां अलग अलग प्रकार की होने लग जाती है, एनवायरनमेंट पूरा चेंज हो जाता है। उसको बचाने के लिए ये एक इनिशिएटिव लिया गया अफ्रीकन कंट्रीज के द्वारा कि क्यों ना हम यहां पर पेड़ लगाएं। क्या करें? पेड़ लगाएं पूरे इस रीजन के अंदर में, और ये जो डेजर्ट है ना इसको आगे बढ़ने से रोकें, हम आगे बढ़ने से रोकें। तो प्लीज याद रखिएगा अफ्रीका, इसको साहेल रीजन भी बोला जाता है, साहेल रीजन। ठीक है दोस्तों, तो प्लीज याद रखिएगा। अब इसको भारत के कंटेक्स्ट में रिलेट करके देखना चाहोगे, किसी ने भारत के अंदर में जो अरावली हिल्स हैं, आपको पता है वो कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं कि जो ये डेजर्ट है राजस्थान वाला, ये इधर की तरफ ना आए। और दोस्तों मॉनसून की मूवमेंट के अंदर में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। बट प्रेजेंट टाइम में अगर आप नोट करें, गवर्नमेंट की एक्टिविटीज, गवर्नमेंट के प्लान, वही अरावली हिल्स की जो क्या है, जो इंपॉर्टेंस उनको धीरे धीरे कम करते जा रहे हैं, वहाँ के एनवायरमेंट इकोसिस्टम को डिस्टर्ब कर रहे हैं, और उसका इंपैक्ट आने वाले समय में डेजर्टिफिकेशन अगर इधर बढ़ने लग गया, सोचो जमीन पे खेती तो हो ही नहीं पाएगी, जमीन फर्टाइल नहीं रहेगी, फॉरेस्ट खत्म हो जाएंगे, बारिश नहीं होगी। सोचो एनवायरमेंट पे, हमारी इकोनॉमी, हमारे और आपके रहन सहन पे कितना असर पड़ेगा। आपने कभी सोचा है कि अभी दिल्ली में आप देखें या पूरे इंडिया में देखें, गर्मी कैसी पड़ रही है? मार्च का महीना चल रहा है और जून जैसी गर्मी चल रही है, जून जैसी गर्मी चल रही है। तो ये कहीं ना कहीं क्लाइमेट का ही असर है दोस्तों। ठीक है, तो ये चीज आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करने की कोशिश करी मैंने, ठीक, आई थिंक आप लिंक कर पाएंगे, रिलेट कर पाएंगे।
अगला क्वेश्चन आजीविका स्कूल से रिलेटेड था। The school was founded by Makkhali Gosala fifth century में, बिल्कुल सही बात है। और ये बुद्धिज्म और जैनिज्म के अगेंस्ट थे दोस्तों, बिल्कुल सही बात है। एथीस्ट कहते थे अपने आप को, तो बिल्कुल सही बात है, क्योंकि एटम्स के ऊपर में बात करते थे, एटम न्यूक्लियर इन सब चीजों की बात करते थे, ठीक है। उस चीज तो सी याद रखिए, ठीक है, अणु वगैरह इन सब चीजों की बात करते थे, सी इसका करेक्ट आंसर। चलें, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा था क्योंकि जम्मू कश्मीर इस समय न्यूज में था और जम्मू कश्मीर न्यूज में है तो unification of India article 370 news में है, इसलिए क्वेश्चन आ सकता है कि कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट और कितना ज्यादा मुश्किल टास्क था आजादी के बाद। जब आजादी हुई भारत की तो दोस्तों क्या किया अंग्रेजों ने, एक बहुत बढ़िया, मतलब आप दिमाग देखिए उनका कितना बढ़िया था। उन्होंने क्या किया, भारत को अलग-अलग रियासतों में आजाद किया कि भैया जो आप प्रिंसली स्टेट्स हो ना, आप खुश रहो, आप अपने आप में एक रियासत, अपने आप में एक इंडिपेंडेंट हो। तो उसको कैसे यूनिफाई किया जाए, जो प्रेजेंट भारत है उसको कैसे एक लाया जाए, उसके अंदर में उस समय के पॉलिटिकल लीडर सरदार वल्लभ भाई पटेल का बहुत इंपॉर्टेंट रोल कहा जाता है। और वहां पर यूनिफिकेशन बहुत, आप खुद सोचिए, भारत जो अभी है ऐसा होता कि ये हिस्सा कोई और कंट्री है, ये पीछे वाली ये भारत के साथ में है, ये हिस्सा कोई और है, जियोग्राफिकल कॉन्टिन्यूएशन नहीं होता। पहला पॉइंट तो यही हो गया। आप खुद सोचिए सिक्योरिटी के लिए कितना बड़ा थ्रेट होता है, ये बड़ी चीज होगी। जो रीजनलिज्म है वो बड़ी प्रॉब्लम होगी, यानी कि यूनिफिकेशन कितनी बड़ी प्रॉब्लम थी उस समय। क्यों भैया, मैं राजा अगर हूं कहीं का तो मैं क्यों किसी गवर्नमेंट के अंडर में आने की कोशिश करूंगा, मैं तो कहूंगा भाई मैं इंडिपेंडेंट हूं, मैं क्यों आऊं। यानी कि दोस्तों प्रिंसिपली जो इंडिपेंडेंट होना वो कितनी ज्यादा खास बात थी, रीजनल ऑटोनोमस होना वो कितनी बड़ी खास बात थी। एक रीजन दूसरे रीजन से अपने आप को सुपीरियर और अलग समझते हैं, ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। रीजनल डाइवर्स वो भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। इन सब सिनारियों में हमारे देश को यूनिफाई करना बहुत बड़ी चीज होती है। आप खुद सोचिए, हम छोटे छोटे लैंड पूलिंग की बात करते हैं, लैंड पूलिंग की बात करते हैं कि किसानी के लिए छोटे छोटे जो एरिया है उनको एक साथ आ जाना चाहिए, तभी जाके मास लेवल प्रोडक्शन हो सकता है। अगर भारत ऐसा ना होता, छोटे छोटे हिस्सों में बटा होता, तो क्या हम एनवायरमेंट या फिर मान के चलिए इकोनॉमिकली इतना ज्यादा वायबल होते, इतना ज्यादा हम सक्सेसफुल हो पाते? हमारे रिसोर्सेज मान के चलिए अगर भारत का कोई हिस्सा है जहां पर रिसोर्सेज बहुत ज्यादा हैं, दूसरे एरिया में रिसोर्सेज है ही नहीं, तो हमें पूरा टोटली डिपेंडेंट रहना पड़ता दूसरी कंट्री के ऊपर में, अगर दूसरे अलग हो जाते। इसलिए दोस्तों यूनिफिकेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था हर एस्पेक्ट से, कल्चरली भी, इकोनॉमिकली भी, एनवायरमेंट के हिसाब से भी, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए भी, हर पर्सपेक्टिव से, सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से भी क्या था, इंपॉर्टेंट था। ठीक है दोस्तों, तो इंडियन टेरिटरी को हमें क्या करना था, एक साथ लाना था, और उसके लिए कई सारे काम किए गए दोस्तों। इंपॉर्टेंस आपको बता दिया कि इंटरनल सिक्योरिटी वाला हो गया, टेरिटोरियल कॉन्टिन्यूटी वाला हो गया, डिमांड फॉर मॉडर्नाइजेशन हो गया, ये सारी चीजें क्या थी, नीड थी हमारी। ठीक है दोस्तों, और चैलेंजेस आपको बताया कि क्यों कोई चाहेगा, कोई हर किसी के एम्बिशंस होते हैं, रीजनल डिवीजन होता है, सारी सारी चीजें ऑलरेडी में डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, क्लियर है। अब आज के question, where is Aral Sea located, comment करके बताना है।
आरएलसी कहां पर लोकेटेड है कमेंट करके बताना है, ठीक है। वो उस पर कभी बाद में दोस्त डिस्कस करेंगे, आर्टिकल 370 का इंपैक्ट क्या हुआ वो बाद में हम डिस्कस करेंगे, अभी वो आज के सेशन में डिस्कस करने के लिए नहीं, उसके लिए अलग से सेशन ले आएंगे, 370 की सीरीज तब डिस्कस करेंगे। अगला क्वेश्चन, सेवा सदन की स्थापना 1885 के अंदर में किसने करी उसके बारे में, ठीक है। Prelims बेस्ड क्वेश्चन तो हमने देख लिया, मेंस बेस्ड क्वेश्चन देखते हैं। If big money entirely funds the election in secretive way, democracy as we know it will not exist. Electoral bond के कंटेक्स्ट में इसको क्या करना है आपको लिखना है, इसका आंसर आपको देना है, ठीक है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, Prashant Tiwari 26, 3K के आसपास में फॉलोवर है। न्यूज़पेपर का इंडियन एक्सप्रेस, हिंदू न्यूज़पेपर, उन दोनों का पीडीएफ मैं शेयर करता हूँ उसके अंदर में, आप सब ज्वाइन कर सकते हैं। PRT33 ये क्या है, मेरा कोड है, आप study iq पे कोई भी कोर्स परचेस करें तो 33% डिस्काउंट के लिए इससे कर सकते हैं। मेरे साथ इंस्टाग्राम, ट्विटर दोनों जगह पे जुड़ सकते हैं। आपके कोई डाउट हो, आपकी कोई शंकाएं हो, उनको दूर करने की कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं अगले सेशन में, अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।